प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विश्व युवा कौशल दिवस पर देशवासियों को किया संबोधित। कोरोना वायरस के दौर में प्रासंगिक बने रहने के लिए दिया स्किल, रीस्किल और अपस्किल का मंत्र। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने पंचकुला में रोजगार भवन का किया उद्घाटन। कहा, प्रदेश सरकार युवाओं को रोजगार देने के लिए सदैव तत्पर। प्रदेश में कोरोना के बढ़ते मामलों पर सरकार द्वारा लिए जा सकते हैं कुछ कड़े फैसले। स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने कहा, दिल्ली के साथ लगते जिलों की सीमाओं को फिर से किया जा सकता है सील। और सीबीएसई द्वारा घोषित दसवीं कक्षा के परिणाम में लड़कियों ने एक बार फिर अपना वर्चस्व किया कायम। प्रदेश का परीक्षा परिणाम चौरानवे दशमलव शून्य एक प्रतिशत रहा। नमस्कार, मैं सुरेंद्र कुमार। अब समाचार विस्तार से। देश भर में आज विश्व कौशल युवा दिवस मनाया जा रहा है। इस अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए देशवासियों को संबोधित किया। ये दिन स्किल इंडिया मिशन की शुरुआत की पांचवीं वर्षगांठ का प्रतीक है। प्रधानमंत्री ने अपने संबोधन में कहा कि 21वीं सदी के युवाओं का कौशल ही उनकी सबसे बड़ी ताकत है। उन्होंने व्यापार और बाजार की तेजी से बदलते इस दौर में प्रासंगिक रहने के लिए स्किल, रीस्किल और अपस्किल का मंत्र भी दिया।
का मंत्र है स्किल, रीस्किल और अपस्किल। स्किल का अर्थ है आप कोई नया हुनर सीखें, जैसे कि आपने लकड़ी के एक टुकड़े से कुर्सी बनाना सीखा तो आपका हुनर हुआ। आपने लकड़ी के उस टुकड़े की कीमत भी बढ़ा दी, वैल्यू एडिशन किया, लेकिन ये कीमत बनी रहे इसके लिए नई डिजाइन, नई स्टाइल, यानी रोज कुछ नया जोड़ना पड़ता है। उसके लिए नया सीखते रहना पड़ता है और कुछ नया सीखते रहने का मतलब ही है रिस्किल। और हमारी जो स्किल है उसका और विस्तार करना, जैसे छोटे-मोटे फर्नीचर बनाते बनाते आप और भी चीजें सीखते गए, पूरा का पूरा ऑफिस डिजाइन करने लग गए, तो वो हो गया अपस्किल। स्किल, रिस्किल और अपस्किल का ये मंत्र जानना, समझना और उसका पालन करना हम सभी के जीवन में बहुत महत्वपूर्ण है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि कौशल और ज्ञान के अंतर को समझते हुए पांच वर्ष पहले आज ही के दिन स्किल इंडिया मिशन की शुरुआत की गई थी। उन्होंने बताया कि अब तक देश में पांच करोड़ युवाओं का कौशल विकास किया जा चुका है और ये अभियान लगातार जारी है।
आज भारत में नॉलेज और स्किल दोनों में जो अंतर है उसे समझते हुए ही काम हो रहा है। आज से पांच साल पहले आज के ही दिन स्किल इंडिया मिशन इसी सोच के साथ शुरू किया गया था। इसका मकसद यही था कि यूथ को नॉलेज के साथ ही स्किल भी मिले, कौशल भी मिले। इसके लिए देश भर में सैकड़ों प्रधानमंत्री कौशल विकास केंद्र खोले गए, आईटीआई की संख्या बढ़ाई गई, उनमें लाखों नई सीट्स जोड़ी गई। इस दौरान पांच करोड़ से ज्यादा लोगों को स्किल डेवलपमेंट किया जा चुका है और ये अभियान निरंतर जारी है।
प्रधानमंत्री ने बताया कि कौशल विकास मंत्रालय दुनिया भर में बन रहे रोजगार के अवसरों की मैपिंग कर रहा है, जिससे सबसे ज्यादा लाभान्वित श्रमिक होंगे।
कौशल विकास मंत्रालय ने दुनिया भर में बन रहे इन अवसरों की मैपिंग शुरू की है। कोशिश यही है कि भारत के युवा को अन्य देशों की जरूरतों के बारे में उसके संबंध में भी सही और सटीक जानकारी मिल सके।
विश्व युवा कौशल दिवस के मौके पर हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने पंचकुला के सेक्टर चौदह स्थित नवनिर्मित रोजगार भवन का उद्घाटन किया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि युवाओं को अधिक से अधिक रोजगार मुहैया करवाने के लिए हरियाणा सरकार सदैव तत्पर है। मुख्यमंत्री ने इस अवसर पर रोजगार पोर्टल व रोजगार विभाग के कॉल सेंटर का भी शुभारंभ किया। उन्होंने सात निजी प्रतिष्ठानों को सक्षम साथी अवार्ड से सम्मानित भी किया।
युवा कौशल दिवस 15 जुलाई हर वर्ष होता है, तो आज के दिन ही यहाँ पंचकुला में रोजगार भवन का उद्घाटन किया गया है। और इस रोजगार भवन को दो साल पहले जब शिलान्यास का किया था तो समय के ऊपर ये पूरा हुआ। लगभग आठ नौ करोड़ रुपए की इसकी लागत आई है। और यहाँ एक प्रकार के जिससे पंचकुला में अन्य विभागों के डायरेक्टरेट भी बने हैं, तो उसमें रोजगार भवन एक रोजगार कार्यालय बना करके ये एक नया एक, एक प्रारंभ हुआ है प्रोजेक्ट।
मुख्यमंत्री ने कहा कि हरियाणा सरकार विद्यार्थियों को गुणवत्तापूर्वक शिक्षा देने के बाद उन्हें कौशल के अनुसार रोजगार मुहैया करवाएगी। उन्होंने अधिकारियों को निर्देश दिए कि युवाओं को सरकार की विभिन्न योजनाओं के बारे में बताएं ताकि वो इन योजनाओं से लाभान्वित हो पाएं।
एक उद्घाटन आज क्या यानी उसको लॉन्च किया गया है और उसी में आ, सभी युवाओं को, चाहे वो एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज के माध्यम से हो या सक्षम युवा के माध्यम से हो, I T Is, polytechnics, जहाँ जहाँ भी एक प्रकार से कौशल का डेवलपमेंट के कोर्स उनके होते हैं और ये अपना नाम वो दर्ज कराते हैं। ऐसे सभी जगह के रोज़गार के लिए लोगों को यहाँ से डाटा उपलब्ध हो जाएगा, प्राइवेट रोज़गार के नाते से भी।
मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कल foreign correspondents club of South Asia के साथ आयोजित एक वर्चुअल वेबिनार में कहा कि राज्य सरकार ने कोविड 19 चुनौती को एक अवसर के रूप में लिया है। उन्होंने कहा कि कोरोना महामारी के दौरान सभी वर्गों का विशेष ध्यान रखते हुए प्रदेश सरकार द्वारा लगभग 1500 करोड़ रुपए की राशि खर्च की गई है। सभी जरूरतमंद लोगों को आर्थिक सहायता के साथ साथ मुफ्त राशन भी वितरित किया गया है। प्रवासी श्रमिकों को स्पेशल श्रमिक ट्रेन और बसों के माध्यम से उनके गंतव्य तक पहुंचाया गया है।
सत्रह लाख लोगों को हमने आर्थिक सहायता पहुंचाई और लोग जो साढ़े पाँच सौ करोड़ रुपए के आसपास बनती है। राशन जो है वो हमने 26 लाख लोगों के घरों में राशन पहुंचाया, सैकड़ों करोड़ रुपया उस पर भी खर्च आया। कुल मिलाकर के 1500 करोड़ रुपया हमने इस दौरान खर्च किया है जो लोगों की सहायता के लिए किया। सब लोग घरों को जाने के लिए आतुर थे, मजदूर खास करके अपने अपने प्रदेश में। हमने 100 गाड़ियाँ ट्रेन्स उनको स्पेशल बुकिंग करके भिजवाया और लगभग 6000 बसों के ट्रिप्स वो लगवाए। ऐसे साढ़े तीन लाख लोगों को हमने योजना से भेजा।
मुख्यमंत्री ने कहा कि इस अवधि के दौरान औद्योगिक और आर्थिक सुधारों पर काम किया गया, जिसके परिणाम स्वरूप 60 बड़ी कंपनियों ने हरियाणा में निवेश के लिए अपनी रुचि दिखाई है। प्रदेश में व्यापारिक गतिविधियों के लिए अनुकूल माहौल बनाया गया है। उन्होंने कहा कि प्रदेश कोरोना महामारी से प्रभावित हुए औद्योगिक गतिविधियां फिर से शुरू हो गई है और श्रमिक वापस काम पर लौटने लगे हैं। प्रदेश में 80% से अधिक का कारोबार फिर से शुरू हो गया है।
मोर देन 80% हमारा जो बिजनेस, कारोबार, इंडस्ट्री ये सब चालू हो चुकी है। और मैं 80% इसलिए कह रहा हूँ, एक पैरामीटर उसमें पावर कंजम्पशन का अगर मैं लेता हूँ तो आज पावर कंजम्पशन जितनी हमारी होती थी last year in the month of June जितनी हुई, इस जून में 80% से ऊपर हमारा पावर कंजम्पशन हो गया। इसका अर्थ यह है कि इंडस्ट्री का, व्यवसाय का कमर्शलाइजेशन ये सब कंप्लीट हुआ है। तो इस नाते से हरियाणा में बहुत बेहतर स्थिति में आज हम हैं।
मुख्यमंत्री ने कहा कि आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत प्रधानमंत्री द्वारा 20 लाख करोड़ रुपए का आर्थिक राहत पैकेज दिया गया है। उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार द्वारा यह सुनिश्चित किया जाएगा कि कुल राहत पैकेज का 10% शेयर प्रदेश के विकास कार्यों में खर्च किया जाए और हम आत्मनिर्भर भारत अभियान में अपना योगदान दें।
भारत की बात की है, 20 लाख करोड़ रुपए का जो एक पैकेज देश भर में उन्होंने देने की बात कही है, चाहे वो इंडस्ट्री है, चाहे वो किसान हैं, चाहे मजदूर हैं, चाहे बाकी सब लोग हैं, विशेष तौर पर एमएसएमई का जो एक बहुत बड़ा पैकेज उन्होंने घोषित किया है। हमने अपना टारगेट तय किया है कि कम से कम 10% शेयर हरियाणा का उसमें ज़रूर हम उपयोग कर पाएँ।
गृह एवं स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने आज चंडीगढ़ में पत्रकारों से बातचीत में बताया कि हरियाणा में कोरोना के बढ़ते मामलों पर सरकार कुछ कड़े फैसले लेने का विचार कर रही है। दिल्ली से लगे सोनीपत, झज्जर, फरीदाबाद और गुरुग्राम इन चारों जिलों की सीमाएं सील करने और कर्फ्यू लगाने पर विचार हो सकता है। उन्होंने कहा कि इसके अलावा प्रदेश के अन्य जिलों में भी फिर से कोरोना संबंधित रोकथाम को लेकर बरती जाने वाली सख्ती पर विचार किया जाएगा। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि कोरोना के अस्सी फीसदी मामले एनसीआर के साथ लगते जिलों में पाए गए हैं। उन्होंने कहा कि प्रदेश में इस समय कोरोना के लगभग पाँच हजार सक्रिय मामले हैं। हमारी स्वास्थ्य सेवाएं बेहतर कार्य कर रही हैं और प्रदेश में प्रतिदिन लगभग पंद्रह हजार लोगों का टेस्ट किया जा रहा है और आने वाले समय में टेस्ट प्रक्रिया को तेज किया जाएगा। उन्होंने प्रदेश में कानून व्यवस्था की स्थिति पर बोलते हुए कहा कि राज्य में पुलिस बेहतर कार्य कर रही है, जिसके चलते अपराध दर में कमी आई है।
चार जिले गुड़गांव, फरीदाबाद, सोनीपत, झज्जर, जो कि दिल्ली से बिल्कुल सटे हुए हैं और जिनमें सारे हरियाणा के क्रोनिक कोरोना केसेस के लगभग 80 प्रतिशत केस हैं। इन चारों जिलों की जो सीमाएं हैं उनको सील करने पर भी विचार हो सकता है। इन चारों जिलों में कर्फ्यू लगाने पर भी विचार हो सकता है और बाकी हरियाणा में जो छूट दी गई है उस पर पुनः सख्ती लगाने पर भी विचार हो सकता है।
आईआईटी दिल्ली द्वारा विकसित एक कम लागत वाली कोविड 19 जांच किट लॉन्च की गई है। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए इस किट को लॉन्च किया। आईआईटी दिल्ली के शोधकर्ताओं के मुताबिक उनके द्वारा विकसित पद्धति एक जांच मुफ्त विधि है जो सटीकता के साथ समझौता किए बिना जांच लागत को कम करती है। भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद ने आवश्यक जांच के बाद किट को स्वीकृति दे दी है। अब इस किट का उपयोग देश भर में परीक्षण करने के लिए किया जा सकता है। आज सीबीएसई ने दसवीं कक्षा के परिणाम घोषित कर दिए हैं। दसवीं कक्षा में कुल इक्यानवे दशमलव चार छह प्रतिशत छात्र पास हुए हैं। इस बार फिर लड़कियों ने बेहतर प्रदर्शन किया और उनका परिणाम तिरानवे दशमलव तीन एक प्रतिशत रहा, जबकि नब्बे दशमलव एक चार प्रतिशत लड़के परीक्षा में पास हुए। इस बार पिछले साल के मुकाबले छात्रों का बेहतर प्रदर्शन रहा है। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने छात्रों को शुभकामनाएं देते हुए कहा कि छात्रों का स्वास्थ्य और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा ही हमारी प्राथमिकता है। हरियाणा का परीक्षा परिणाम चौरानवे दशमलव शून्य एक प्रतिशत रहा। लड़कियों ने एक बार फिर से परीक्षा परिणाम में अपना वर्चस्व कायम रखा। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने अपने ट्वीट संदेश के जरिए कहा कि सीबीएसई कक्षा दसवीं परीक्षा के आज घोषित परिणाम में सभी सफल विद्यार्थियों को हार्दिक बधाई। जो विद्यार्थी सफल नहीं हुए हैं वे निराश ना हो तथा प्रयास जारी रखें। अभिभावकों से अनुरोध किया कि बच्चों का मार्गदर्शन करते रहें। सबके उज्जवल भविष्य के लिए शुभकामनाएं।
पिछले दिनों सिरसा में टिड्डी दल के आक्रमण से किसानों को काफी नुकसान हुआ है। ऐलनाबाद और चोपटा क्षेत्र के कई गांवों में टिड्डी दल ने प्रवेश किया था। नरमे अनेक फसलों को अपनी चपेट में ले लिया था। सिरसा कृषि विभाग के उपनिदेशक डॉक्टर बाबूलाल ने बताया कि कृषि विभाग ने टिड्डी दल के आक्रमण से हुए नुकसान का आंकलन किया है। टिड्डी दल के आक्रमण से नरमे, कपास की फसलों को नुकसान हुआ है। अधिकारियों द्वारा फसलों में हुए नुकसान की जानकारी उच्च अधिकारियों को भेज दी गई है, जिसके बाद मुआवजे की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। उन्होंने बताया कि टिड्डी दल की लोकेशन अभी राजस्थान की तरफ है। उप निदेशक ने बताया कि कृषि विभाग पूरी तरह से सतर्क है और किसानों के साथ लगातार संपर्क बनाए हुए है। टिड्डी दल से निपटने के लिए किसानों को जागरूक किया जा रहा है और विभाग की 10 टीमें द्वारा स्थिति पर लगातार नजर रखी जा रही है।
सत्रह गाँव हैं जिनमें किस कहीं ज़्यादा है किसी गांव में कहीं कम है तो एक हज़ार पचहत्तर एकड़ का एरिया जो है उसमें नुकसान की रिपोर्ट हमने हेडक्वार्टर को भेजी है। हमारी टीम जो है ऑलरेडी तैयार है, वो किसानों को जागरूक कर रही है और हमारे पास फायर ब्रिगेड की गाड़ियां हैं, ट्रैक्टर माउंटेड स्प्रे पंप हैं और हमने अपने विभाग की दस टीमें बना रखी हैं ऑपरेशन के लिए और पूरा प्रशासन साथ है और जैसे ही हमारे को सूचना मिलती है तो पूरी टीम उसी टाइम तैयार हो जाती है।
फतेहाबाद जिले के 24वें स्थापना दिवस के अवसर पर अनेक कार्यक्रम आयोजित किए गए। जिला स्तरीय कार्यक्रम में हिसार मंडल के आयुक्त विनय सिंह ने बतौर मुख्य अतिथि शिरकत की और पौधारोपण कर जिले में 4 लाख पौधे लगाने के अभियान का शुभारंभ किया। मंडल आयुक्त ने लघु सचिवालय परिसर में वर्षा जल संचयन प्रणाली का उद्घाटन किया। उन्होंने कहा कि जिले के इन 23 वर्षों में अनेक क्षेत्रों में महत्वपूर्ण उपलब्धियां हासिल की है। शिक्षा, स्वास्थ्य, कृषि, खेल, सांस्कृतिक गतिविधियों के साथ साथ विकासात्मक आधारभूत ढांचे में अभूतपूर्व सफलता प्राप्त की है, जो हमारे लिए गर्व की बात है। नागरिकों की मेहनत और उनके सहयोग की बदौलत ही फतेहाबाद जिले ने ये ऊंचाइयां हासिल की है। मंडलायुक्त विनय सिंह ने जिले के स्थापना दिवस पर पर्यावरण संरक्षण की दिशा में उठाए गए कदमों की सराहना करते हुए स्थानीय निवासियों को शुभकामनाएं दी हैं। प्रदेश से जुड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारे साथ Facebook, Twitter और YouTube के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। हमसे जुड़ने के लिए आप हमारे सोशल मीडिया हैंडल को फॉलो कर सकते हैं। महिला एवं बाल विकास मंत्री कमलेश ढांडा ने कहा है कि प्रदेश सरकार महिलाओं के स्वास्थ्य को लेकर पूरी तरह से गंभीर है। ऐसे में प्रदेश सरकार ने हर माह जरूरतमंद महिलाओं को निःशुल्क सैनिटरी पैड मुहैया करवाने का निर्णय लिया है। उन्होंने कल सोनीपत जिले के गांव ईशापुर खेड़ी व मदीना में पत्रकारों से बातचीत में कहा कि गर्भवती महिलाओं को पौष्टिक आहार देने के साथ साथ प्रत्येक महिला को छह दिन दूध भी उपलब्ध करवाया जाएगा। गर्भवती महिलाओं को इससे पूरा पोषण मिलेगा। उन्होंने कहा कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के हरियाणा में बेहतर परिणाम सामने आए हैं और लोगों का भी इस योजना में सहयोग मिला है। उन्होंने बताया कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल किसान और कमेरे वर्ग के हितों को ध्यान में रखकर दूरदर्शी नीतियां बना रहे हैं ताकि समस्याओं के स्थायी समाधान किए जा सकें। डिजिटल माध्यम से जन कल्याणकारी सुविधाएं जन जन तक पहुंच रही है। किसानों को उनकी फसल की कीमत और लाभार्थियों के खाते में पैसे अब सीधे पहुंच रहे हैं।
अंत में इस बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विश्व युवा कौशल दिवस पर देशवासियों को किया संबोधित। कोरोना वायरस के दौर में प्रासंगिक बने रहने के लिए दिया स्किल, रीस्किल और अपस्किल का मंत्र। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा, प्रदेश सरकार ने कोविड 19 की चुनौती को अवसर के रूप में लिया। जरूरतमंद व गरीबों के लिए लगभग 1500 करोड़ रुपए किए खर्च। प्रदेश में कोरोना के बढ़ते मामलों पर सरकार द्वारा लिए जा सकते हैं कुछ कड़े फैसले। स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने कहा, दिल्ली के साथ लगते जिलों की सीमाओं को फिर से किया जा सकता है सील। और सीबीएसई द्वारा घोषित दसवीं कक्षा के परिणाम में लड़कियों ने एक बार फिर अपना वर्चस्व किया कायम। प्रदेश का परीक्षा परिणाम चौरानवे दशमलव शून्य एक प्रतिशत रहा। समाचारों में आज इतना ही। नमस्कार।